अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to my YouTube channel English grammar with Bakht. आज की वीडियो में मैं आपको omission of the to, omission of the to यानी कहाँ कहाँ आपने TO नहीं लगाना है वो सिखाऊंगा, क्योंकि english grammar में बहुत सारे ऐसे अल्फाज है जिसके साथ आपने TO यानी preposition TO नहीं लगाना है, लेकिन आप लोग frequently इन अल्फाज के साथ ये गलती करते हो। तो आज की वीडियो में आपको तफसील से सिखाऊंगा कि आपने कहाँ कहाँ TO नहीं लगाना है, कहाँ कहाँ आपने गलती नहीं करना है। तो सब सिखाऊंगा, आप लोग मेरे साथ रहिए। सबसे पहला सबसे पहला वर्ड हमारे पास है home, H O M E, home. आप में कभी भी home के आगे preposition TO कभी भी नहीं लगाना है। फिर से सुनो, home के आगे आपने preposition TO कभी भी नहीं लगाना है। मसलन आप में से अक्सर बच्चे लिखते हैं I am going to home, I am going to home. ये जुमला हंड्रेड परसेंट गलत है, क्योंकि home के पहले आपने TO नहीं लगाना है। आपने यूँ लिखना है I am going home. अब ये सेंटेंस ठीक हो गया, I am going home. कोई भी preposition यहाँ पे आपने नहीं डालना है। एक और sentence, she was coming home, she was coming home. यहाँ पे भी कोई preposition नहीं है, सेंटेंस बिल्कुल ठीक है। आयशा, एक और sentence, Ayesha and Sadia are going home, are going home. यहाँ पे भी आपने TO नहीं लगाना है। तो पहला वर्ड हमारे पास क्या था? home था। home के आगे आपने कभी भी TO नहीं लगाना है। दूसरा हमारे पास है, दूसरा हमारे पास है somewhere. Somewhere अक्सर हम लोग english grammar English में एक दूसरे से कहते हैं यार let's go to somewhere. Somewhere के बाद या somewhere से पहले आपने भी preposition TO कभी भी नहीं लगाना है। अक्सर बच्चे लिखते हैं let's go to somewhere. Go to आपके आपके पास somewhere से पहले TO आपने नहीं लगाना है। ये सेंटेंस बिल्कुल गलत है। तो आप कैसे बोलोगे? Let's go somewhere, let's go somewhere. अगला एक और वर्ड है inside and outside. Inside and outside, in words के साथ भी आपने कभी भी TO नहीं लगाना है। इन वर्ड्स के साथ आपने कभी भी TO नहीं लगाना है। मिसाल के तौर पर please come inside, please come inside, ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है। अगर आप इस तरह बोलोगे please come TO inside, please come in to, come to inside, ये सेंटेंस हंड्रेड परसेंट गलत है। Let's go outside, let's go outside, ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है। अगर आप ऐसे बोलेंगे let's go to outside, let's go to outside, ये सेंटेंस बिल्कुल गलत हो जाएगा। आपने TO नहीं लगाना है इनसाइड और आउटसाइड के साथ। एक और वर्ड है हमारे पास arrive, A double R I V E, arrive. अच्छा, arrive को आप आप लोग सबसे पहले arrive को समझे। Arrive के साथ आपने preposition एट भी लिखना है, इन भी लिखना है और ऑन भी लिख सकते हो। बहुत सारे preposition arrive के साथ आप लिख सकते हो। सबसे पहले अगर आप किसी मखसूस जगह पर आपने आर के साथ आपने arrive लिखना हो, मतलब किसी गली, कुचे, घर, कोई स्पेसिफिक लोकेशन हो, उनके साथ आपने हमेशा एयरपोर्ट, स्टेशन, इस तरह के मतलब कोई मखसूस लोकेशन हो, आपने arrive के साथ कौन सा preposition लगाना है, एट लगाना है। मतलब अगर मैं सेंटेंस लिखूँ we arrive, we arrived at the station, we arrived at the station, क्योंकि स्टेशन एक स्पेसिफिक लोकेशन है इसीलिए arrive एट लिखा। एक और sentence, Sami arrived at the fifth street या फिला स्ट्रीट या फिला जगह या फिला दुकान या फिला होटल या फिला मार्केट या फिला स्टेशन या फिला उनकी और जगह, मतलब कोई स्पेसिफिक लोकेशन है तो आपने हमेशा के हमेशा arrive के साथ आपने एट लिखना है। समझ में आई बात? Arrive के साथ आपने एट कब लिखना है? कोई स्पेसिफिक लोकेशन हो तो फिर आपने arrive के साथ क्या लिखना है, एट लिखना है। लेकिन अगर आप, आप arrive किसी मखसूस कंट्री में हो या किसी मखसूस सिटी में हो, कंट्री हो या सिटी हो, तो फिर आपने arrive के साथ इन लिखना है। समझ में आई बात? Arrive किसी स्पेसिफिक लोकेशन पे हो तो आपने एट लिखना है। Arrive किसी सिटी हो जनरली, कोई शहर हो, मतलब कोई टोक्यो, दिल्ली, न्यूयॉर्क वगैरह वगैरह, इस तरह की कोई सिटी हो तो आपने इन लिखना है। या कंट्री हो, यूके, यूएस, कनाडा वगैरह, तो आपने arrive के साथ कौन सा preposition लगाना है, इन preposition लगाना है, इन I N लगाना है। मतलब मसलन मैं लिखूँगा Doctor Asad arrived in Japan last night, Doctor Asad arrived in Japan last night. यहाँ पे मैंने कौन सा preposition इस्तेमाल किया है, इन इस्तेमाल किया, क्योंकि जापान एक कंट्री है। मैंने बताया कि आपने कंट्री हो या सिटी हो तो आपने इनके साथ क्या लिखना है, इन लिखना है। एक और sentence, we arrived in Tokyo, we arrived in Tokyo. Tokyo एक सिटी का नाम है, इनके साथ मैंने preposition क्या इस्तेमाल किया, इन इस्तेमाल किया। She is arriving in New York today, she is arriving in New York today.
यहाँ पे भी न्यूयॉर्क एक सिटी है कि मतलब आज पहुँच रही है, तो मैंने preposition क्या इस्तेमाल किया, इन इस्तेमाल किया। आ, अच्छा, अगला वर्ड, अगला वर्ड हमारे पास है hear, H E A R, hear मतलब सुनना, hear, H E A R, hear सुनना। हेयर के साथ आपने भी, भी कभी भी TO नहीं लगाना है, हेयर के साथ आपने भी TO कभी भी नहीं लगाना है। मैं मिसाल लिख देता हूँ, she she hears the recitation of holy Quran, she hears the recitation of holy Quran. यहाँ पे आपने TO नहीं लगाना है, आपने यू नहीं लिखना है, she hears to the recitation of holy Quran, आपका सेंटेंस फिर गलत हो जाएगा। एक और sentence, do you hear the noise, do you hear the noise, ये सेंटेंस बिल्कुल ठीक है क्योंकि आपने preposition TO नहीं लिखना है और न लिखा है। Do you hear to the noise, अगर आपने TO लिखा तो आपका सेंटेंस बिल्कुल गलत हो जाएगा। अच्छा, हेयर की एक और लफ्ज़ है listen, L I S T E N, listen हमेशा आपने उनके साथ TO लिखना है। हेयर और लिसन में ये फ़र्क है कि लिसन के साथ आपने हमेशा एक फिक्स्ड preposition आता है TO, और हेयर के साथ कोई भी preposition नहीं आता है। मतलब she likes to listen the music, यहाँ पे TO आपने ज़रूर लिखना है। लिसन और हेयर में ये फ़र्क है। एक और सेंटेंस है let's, L E T, let, let या let's, L E T, let के बाद आपने भी कभी भी preposition TO नहीं लिखना है। Let के बाद भी आपने कभी भी preposition TO नहीं लिखना है। मसलन अगर मैं लिखूं the boss let us to leave early, ये आपके एग्जाम्स में पूछा जा चुका है ये sentence, the boss let us to leave early, ये सेंटेंस हंड्रेड परसेंट गलत है। The boss let us to leave early क्यों गलत है? क्योंकि आपने जो TO लगाया, TO यहाँ पे नहीं आता, let के बाद कोई भी preposition नहीं आता। तो इसको करेक्ट करने के लिए आप क्या लिखोगे, the boss let us leave early, the boss let us leave early, आपका सेंटेंस अब ठीक हो गया। इसी तरह let's go somewhere, जो सब पहले भी आपने मैंने इस तरह की कोई सेंटेंस लिखा, तो let के बाद भी आपने कोई भी preposition नहीं लिखना है, ना आगे लिखना है और ना पीछे लिखना है। तो बस ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको कुछ सीखने समझने के लिए ज़रूर मिला होगा। एक दफ़ा समराइज़ कर लेते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो में मैंने वो वर्ड्स आपको सिखाए जिनके साथ आपने preposition TO नहीं लिखना है। सबसे पहला वर्ड हमारे पास क्या था, whom, H O M E, whom के साथ आपने न पहले न न पीछे, न आगे न पीछे आपने preposition नहीं लगाना है। दूसरा था हमारे पास।
somewhere. तीसरा हमारे पास था इनसाइड और आउटसाइड। चौथा हमारे पास था arrive, A double R I V E, arrive. और पांचवा हमारे पास क्या था? Hear, H E A R, hear. और छठा हमारे पास क्या था? Listen, L I S T E N, listen. और सातवां हमारे पास क्या था? Arrive, A double R I V E. तो बस ये थी आज की वीडियो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर ले। अल्लाह हाफिज़, अपने दुआओं में याद रखना।